Hello students, this is Abhishek here और स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी क्लास पे। तो आज हम बात करने वाले हैं एमपीटीटी varg 3 की शिक्षक पात्रता परीक्षा जो नवंबर में होने वाली है, उसके ऊपर एक latest news के ऊपर। जी हाँ, अखबार में छपी हुई एक न्यूज़ है, एक रिपोर्ट है जिसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आपको पेपर की कटिंग में यहाँ दिखाई जाएगी। मैं उस खबर के बारे में विस्तार से आपको जानकारी दूंगा कि खबर क्या है, कैसी है, वो पूरा का पूरा यहाँ पर आपको बताया जाएगा। तो ये जो खबर है ये है एमपीटीटी varg 3 की शिक्षक पात्रता परीक्षा की, जो कि नवंबर महीने में प्रस्तावित है। जी हाँ, यह नवंबर महीने में प्रस्तावित है। फिलहाल जो तारीख दी गई है वो 10 नवंबर की दी गई है। अब सभी की परीक्षा एक ही साथ 10 तारीख को हो पाना शायद मुश्किल लग रहा है। और जैसा एमपीटीटी हर बार करता है, मतलब एमपीईएसबी Madhya Pradesh कर्मचारी चयन मंडल, जो पहले पीबी प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड के नाम से जाना जाता है, इन्होंने भाई ऑलरेडी मतलब कई बार डिले करते गए। यानी ये परीक्षा पहले सितंबर में थी, फिर नवंबर हुआ, नवंबर में भी 10 नवंबर दिया है, अभी आगे बढ़ती कि नहीं देखने वाली बात है। तो ये मानकर चलिए कि हो सकता है परिवर्तन हो जाए, पर फिलहाल 10 नवंबर की डेट को मान दिया गया है। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो बनाकर मैंने डिस्क्राइब किया था, चैनल पर देख सकते हैं। तो एमपीटीटी varg 3 की एक latest news जो है आज की, वो क्या थी? अब आज मतलब वीडियो पहले बनी है एक दिन पहले, और एक खबर आप आज देख पा रहे होंगे। तो खबर क्या छपी थी कि भाई 10 नवंबर को पात्रता परीक्षा जो होनी है, एमपीटीटी varg 3 की शिक्षक पात्रता परीक्षा जो होनी है, उसके ऊपर खबर थी कि शिक्षकों की भर्ती में डिग्री बेकार, अब डिप्लोमा दिलाएगा नौकरी। अब यहां पर डिप्लोमा में नौकरी मिलने की बात हो रही है और डिग्री बेकार की बात हो रही है, तो ये जिक्र हो रहा है बीएड वर्सेस डीएड का। जी हां, बीएड वर्सेस डीएड का। यानी आपको पता होगा कि प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बीएड वालों को बाहर कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि भाई बीएड वाले जो है वो पात्र नहीं होंगे प्राथमिक के लिए, क्योंकि बीएड में प्राइमरी की कोचिंग तो होती नहीं है। मतलब अगर आप बीएड कोर्स कर रहे हो तो प्राइमरी के बच्चों को कैसे संभालना, ये तो पढ़ाते ही नहीं है, तो वो प्राइमरी के टीचर कैसे बन सकते हैं ना, वो उसके योग्य ही नहीं है। तो सुप्रीम कोर्ट ने बीएड वालों को प्राथमिक शिक्षक प्राइमरी टीचर से भर्ती से बाहर कर दिया। लेकिन प्राइमरी टीचर बनने के लिए आपको डीएलएड करना होता है, जिसका नाम है diploma in elementary education, DElEd, है ना, तो वो डिप्लोमा होता है। जबकि बीएड जो होता है बैचलर ऑफ एजुकेशन, वो डिग्री होती है। तो यही अखबार कह रहा है कि डिग्री जो है वो नहीं चलेगी, डिग्री काम नहीं आएगी, अब आप काम आएगा आपका डिप्लोमा, यानी डिप्लोमा आपको नौकरी दिलाएगा। तो Madhya Pradesh एमपीटीटी varg 3 का जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, पात्रता है उसके लिए, तो भाई उसके लिए 12वीं प्लस और या फिर आपको मांग रहा है डीएलएड, मतलब 12वीं और डीएलएड मांग रहा है, ठीक है। या आपको बाकी जो बीएड वगैरह है इसको बाहर कर दिया गया है, यानी बीएड तो मान्य होगा ही नहीं, यानी इससे आपको नौकरी नहीं मिलने वाली, ठीक। स्कूल जनजातीय स्कूल शिक्षा विभाग जो है, जो भर्ती करने वाला है, वही इसमें जो पूरा का पूरा जो आ, कह सकते हैं आपकी इसमें एक एलिजिबिलिटी या क्राइटेरिया जो रखा गया है वो सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा यानी कि डीएलएड, जिसे बीएसटीसी या जेबीटी या बीटीसी या डीएड डीएलएड इतने नामों से जानते हैं, इसी कोर्स वाले को मिलेगा। जिन्होंने डिग्री ले रखी है, बीएड कर रखा है, एमएड कर रखा है, उनके लिए अवेलेबल नहीं है, वो इसमें टीचर बन ही नहीं सकते, ठीक।
तो पत्रिका अखबार में पत्रिका न्यूज नेटवर्क जो इस पे खबर छपी थी, प्राइमरी स्कूलों में करीब बीस हजार शिक्षकों की कमी है, ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड, तो इतनी भर्ती आएगी और बीस हजार तो नहीं लाएंगे, जहां तक मुझे लगता है बीस हजार अगर भर्ती चाहिए तो कम से कम दस बारह या पंद्रह हजार से ज्यादा तो नहीं आने वाली, या अट्ठारह हजार ज्यादा से ज्यादा आ सकती है। तो हमें ध्यान रखना है। अब इस खबर को थोड़ा और डिटेल में पढ़ा जाए, अगर और डिटेल में बात की जाए इस खबर को तो देखिए क्या लिखा है। सरकारी स्कूलों में प्राइमरी टीचर्स की भर्ती की जाना है। इस भर्ती में वे अभ्यर्थी अयोग्य हैं जिन्होंने डिग्री हासिल की है। केवल डिप्लोमाधारी ही आवेदन कर पाएंगे। इसके लिए नवंबर में परीक्षा होनी है, ठीक है, आगे हम पढ़ेंगे। भर्ती कितने पदों पर होना है यह स्पष्ट नहीं है, क्योंकि भाई ये पात्रता परीक्षा है, इसको जो पास करेगा वो भर्ती परीक्षा में बैठेगा। तो जो भर्ती परीक्षा होगी तब ये लोग अनाउंस करेंगे कि इतनी पोस्ट है, इतने लोग दे सकते, इतने नहीं है ना। लेकिन प्राइमरी में फिलहाल रिपोर्ट के अनुसार बीस हजार पोस्ट तो खाली है, तो ऑलमोस्ट ऐसी आनी चाहिए। तो ये खबर बताने के बाद मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप एमपीटीटी शिक्षक भर्ती की परीक्षा देना चाहते हो, फॉर्म नहीं भरा तो भर दो, और भर दिया है और तैयारी करने की सोच रहे हो तो सफलता बैच ज्वाइन करो। जी हाँ, Study Class की सफलता बैच ज्वाइन करो। इसमें एमपीटीटी वर्ग तीन शिक्षक पात्रता परीक्षा नवंबर में होने वाली परीक्षा के लिए यहाँ पर पूरा का पूरा कोर्स लॉन्च किया गया है, जहां पर आपको notes, live classes, video lecture, previous year question paper, और सबसे इंपॉर्टेंट बता रहा हूं चार हजार, जी हां चार हजार से भी ज्यादा प्रश्न उत्तर, जी हां पीवाईक्यू चार हजार से ज्यादा। अभी तक जितना प्राइमरी का शिक्षक भर्ती हुआ है, टीटी में प्रश्न पूछे ना, उनमें से चार हजार से ज्यादा क्वेश्चंस का पूरा का पूरा पीडीएफ, पूरा का पूरा वहां पर सीरीज जो है अपलोड की गई है, यानी पूरा प्रैक्टिस कर पाओगे। ये सब मिलेगा आपको, notes, live class, video lecture, और सबसे इंपॉर्टेंट जो हाईलाइट है ना कोर्स की, हमारे इस सफलता बैच की, चार हजार से ज्यादा आपको क्वेश्चंस आंसर्स के साथ मिलेंगे, प्रैक्टिस बेहतरीन हो जाएगी। तो हमारी सफलता बैच ज्वाइन करें, ऑलरेडी कोर्स चालू है, जिन्होंने अभी तक कोर्स परचेस नहीं किया है आप देखेंगे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके तो हमारे ऐप की लिंक है, साथ ही साथ हमारा दूसरा चैनल जहां पे हम टीईटी की तैयारी कराते हैं, एमपीटीटी शिक्षक भर्ती की, उस चैनल को जाके सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ वहां पढ़ाई स्टार्ट कर दें और कोर्स परचेस करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐप को डाउनलोड कर लें, बिना किसी कूपन कोड के। तैंतीस प्रतिशत की छूट चल रही है, दिवाली ऑफर है, शुरुआत के पांच सौ जो छात्र होंगे उनके लिए ऑफर है, मतलब पहले एक हजार के लिए था, पांच सौ ऑलरेडी बुक हो चुके हैं, ऑलमोस्ट छह सौ तक के हो गए, तो आपके पास अभी भी मौका है, कोर्स परचेस करके पढ़ाई शुरू कर दें। क्लियर है? तो और बाकी खबर को और आगे देखें तो और क्या छपा था कि Madhya Pradesh professional examination board जो है पात्रता परीक्षा का आयोजन जो है कराएगा। इसमें शामिल होने वाले मंगलवार से आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई थी। प्राइमरी स्कूलों में करीब तीस हजार शिक्षकों की कमी है। इसके पहले अखबार में बता रहा था बीस हजार, अब यहां क्या बता रहा है तीस हजार, ठीक है। अभी अतिथि शिक्षक इसे पूरा कर रहे हैं, इस कमी को दूर करने स्थायी शिक्षक रखे जाने हैं। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड इसके लिए दस नवंबर को पात्रता परीक्षा कराएगा। इस परीक्षा में हासिल अंकों के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार होगी। स्कूल शिक्षा विभाग इसके आधार पर शिक्षकों का चयन करेगा। इस परीक्षा में अतिथि शिक्षकों की भी शामिल होना होगा, वो भी इसमें शामिल हो सकते हैं, अगर उन भी पात्र होते एग्जाम पास करते हैं टीचर बन पाएंगे, ठीक है।
इसमें योग्यता के ऊपर पहले भी विवाद हो चुका है, जैसे मैंने बताया कि पहले जो बीएड डिग्री धारक हैं वो प्राइमरी में टीचर बनना चाहते थे, क्योंकि डीएड वाले जब वर्ग दो की भर्ती आती है उसमें पात्र नहीं है, तो जब वर्ग तीन की आए तो उसमें बीएड वाले कैसे पात्र होंगे, है ना। तो ये सारी चीजें इसमें थी और आखिरकार सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया और बीएड वाले पात्र नहीं होंगे, इसलिए डिग्री वाले टीचर बन नहीं पाएंगे यहाँ पर, और प्राइमरी टीचर सिर्फ और सिर्फ डिप्लोमा वाले बन पाएंगे। तो ये अखबार की खबर थी जिसके बारे में आपको बताना था। तो आशा है आपको नॉलेज मिल गया होगा, आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। ऐसे और खबरों के लिए, लेटेस्ट न्यूज के लिए, टीचर वाले के लिए आप भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पर जरूर रखें और हमारा कोर्स परचेस करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। जानकारी सही लगी हो अपने दोस्तों जिनके साथ आप शेयर करना चाहते हो तो उन तक फटाफट शेयर कर दो, ठीक है। वीडियो पसंद है तो लाइक करें और प्लेलिस्ट चेक करें अन्य वीडियोस के लिए। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक देखें हमारा चैनल Study Class. वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एमपीटीटी वाले चैनल का लिंक है, उसको भी जरूर सब्सक्राइब करके पढ़ाई शुरू कर दें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक देखते रहिए Study Class. जय हिंद, जय भारत।